हलो एवरिवन आदाब नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक्जाम अकेडमी के इस इन्फार्मिस्नल प्लेटफॉर्म पर जहां हम टीचिंग से रिलेटेट सारी वैकेंसियों को आप तक शेर करते हैं साथी साथ हम वीडियो में डिसकस करते हैं पोस्ट से रिलेटेट जो सीट होते हैं जो क्वालिफिकेशन मांगे जाते हैं साथी साथ लास्ट इट के उपर हम वीडियो में आप सभी से डिसकस करते हैं तो आज भी हम इसी टॉपिक के ऊपर एक बार फिर से एक नया वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आये हुए हैं इसमें हम यहाँ पर बात करेंगे असिस्टन प्रोफेसर ग्रेट वन ग्रेट टू के पोजिशन पर जो रिक्रिमेंट मांगे जा रहे हैं साथ इसाथ असोसि पर मिलता रहे यहाँ पर आज हम जो वेकेंसी लेकर आये हुए हैं वो इंडियन इस्टिट्यूट आफ इनफार्मेशन टेकनोलाजी जो की सूरत में इस्टैबलिश्ट है यह इस्टिट्यूट नेस्नल इंपोर्टेंस की एक इस्टिटिशन है जो की गुजरात इंडिया म अंदेथ रिक्रिमेंट यहाँ पर इनोंने मांगा हुआ है तो भारत की किसी भी स्टेट से अगर आप विलाउं करते हैं तो आप यहाँ पर इनमाइटिट है फार्म को अपलाई करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले जो रिक्रिमेंट है वो असोसियेट प्रोफेशर का है और असोसियेट प्रोफेशर के लिए अगर आप अप अपलाई कर रहे हैं तो यहाँ पर डिपार्टमेंट आप कम्प्यूटर साइंस और इनजिनरिंग से रिक्रिमेंट मांगे गया है तो इसमें आप लोगों को एक लाग तीस हजार रुपए के करीब में सेलरी परवाइ जा रहे हैं इसके बाद आप अपलाई कर सकते हैं असिस्टन प्रोफेशर ग्रेट वन के पोस्ट पर यहाँ यहाँ पर डिपार्टमेंट आफ कम्प्यूटर साइंस और इनजिनरिंग से रिक्रिमेंट मांगे गया है अकेडमिक पेलेबल 12 की सैलरी है दो सीटो पर यहाँ पर भी आवेदन आपसे मांगे गये हैं इसके बाद यहाँ पर डिक्रिमेंट निकल कराया हुआ है असिस्टन प्रोफेशर ग्रेट 2 के लिए और जिन डिपार्टमेंट से रिक्रिमेंट मांगे जा रहे हैं उसमें डिपार्टमेंट आफ कम्प्यूटर साइंस और इंजिन मांगे गये हैं इसके बाद जो डिक्रिमेंट निकल कराया हुआ है वो असिस्टन प्रोफेशर ग्रेट 2 के लिए है और डिपार्टमेंट आफ केंप्यूटर साइंस और इंजिनरिंग और डिपार्टमेंट आफ इलेक्रोनिक्स और कम्यूकेशन इंजिनरिंग के साथ साथ डिपार्टमेंट आप अप्लाइट साइंस और हिमनेटीस से रिक्रिमेंट मांगे गए हैं अकेडमिक पे लेबल 10 की सैलरी है कोल यहाँ पर 16 सीटों पर आप फार्म अपलाई कर सकते हैं उसी के साथ अगर हम important dates की बात करें तो 25 नवंबर 2024 तक आप लोगों को अपना जो application form है वो फिलिप कर लेना है और उसकी जो hot copy है वो आप लोगों को submit कर देना है यहाँ पर अगर हम बात करें qualification की तो अगर assistant professor की post पर आप form अपलाई कर रहे हैं grade 2 के post पर जिसमें academic payable 10 की salary है तो इसमें आपके पास PhD होना जरूरी है आपने first division के साथ BTEC पास किया हुआ है MTEC पास किया हुआ है आप form apply कर सकते हैं किसी भी तरीके का experience यहाँ पर आपसे नहीं मांगे गए हैं वहीं assistant professor applied science and humanities के लिए अगर आप form apply कर रहे हैं grade 2 में तो यहाँ पर भी salary आप लोगों की same है और जो आपके पास qualification मांगे गए हैं जिसमें PhD आपके पास होना जरूरी है bachelor masters के साथ यहाँ पर भी आपसे experience नहीं मांगा गया है इसके बाद assistant professor grade 2 का जो post है academic payable 11 के लिए इसमें आपका bachelor masters और PhD के साथ साथ one years का post PhD experience teaching and research में मांगे गए हैं और इसके बाद assistant professor grade 1 के लिए अगर आप form apply कर रहे हैं academic payable 12 की जिसकी salary है इसमें आपको bachelor masters में PhD के साथ साथ जो qualification है इसमें 3 साल का experience है after PhD और 6 साल का यहाँ पर total teaching and research experience होने जरूरी है तो ही आप इस post पर form apply कर पाएंगे वहीं associate professor के लिए अगर आप form apply कर रहे हैं तो जो qualification यहाँ पर मांगे गए है bachelor's और master's के साथ साथ आपकी PhD हो और 6 years का यहाँ पर after PhD आप लोगों के पास experience हो और 3 years का यहाँ पर assistant professor के label पर आपने work किया हुआ है तो आप eligible रहेंगे form apply करने के लिए यहाँ पर department भी mention है जो application आप लेंगे उस application कोई भी यहाँ पर mention कर दिया है तो आप इसे अच्छे से read कर लें यहाँ computer, computer science and engineering, electronics and communication engineering और applied science and humanities से post निकल कर आया हुआ है जिसको आप fill up कर सकते हैं उसके last date से पहले तो इस वीडियो में इतना ही इस तरीके की और भी information हम आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास करते रहेंगे मिलते हैं कि नए वीडियो में नए information के साथ तब तक के लिए thank you so much